Hello, hi learners, how are you all? I really hope so आप सब एकदम फिट फाइन एंड हेल्दी होंगे। सो Class 10th के बच्चों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं geography chapter number 8, economy and occupation. आपका चैप्टर नंबर 6 पॉपुलेशन, आपका चैप्टर नंबर 7 ह्यूमन सेटलमेंट ऑलरेडी पढ़ा दिया गया है। एक बार आप ह्यूमन सेटलमेंट को अच्छे से पढ़ लेना, उसके बाद ये चैप्टर को पढ़ना, क्योंकि उसमें बहुत सारे जो टर्म्स है वो इस वाले चैप्टर में यूज किया गया है। तो आप एक बार चैप्टर नंबर 7 पढ़ लेना, human settlement, before studying this chapter economy and occupation. ठीक है, चलो तो आज हम लोग इस चैप्टर को पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। सो, बच्चे पार्टी, यहाँ पे आपका दो वर्ड दिया गया है। अगर आप ये चैप्टर को, चैप्टर का मीनिंग अगर हम देखने के लिए जाएं तो यहाँ पे आपका दो वर्ड यूज किया गया है। एक है आपका Economy और एक है आपका Occupation. ठीक है, तो Occupation और Economy का मतलब होता क्या है, चैप्टर को पढ़ने से पहले चैप्टर का नाम और मीनिंग हमें पता होना चाहिए। तो ये Economy का मतलब क्या होता है, Economy है क्या? अगर मैं सिंपल टर्म्स में अगर आपको मैं बताऊं तो Economy हम मानते हैं in terms of money, in terms of money. आज के टाइम में जितनी भी चीज़ें, आप ये पेन देख रहे हो, पेंसिल देख रहे हो, ये पेंसिल को बनाने में जितने कॉस्ट लगे हैं, ठीक है, या फिर ये आप कह लो आज के डेट में ये पेंसिल का कॉस्ट कितना है, तो वो सारे चीज़ों में कॉस्ट लगा है, प्रोडक्शन से लेकर रॉ मटेरियल से लेकर के प्रोडक्शन, प्रोडक्शन से लेकर के सप्लाई, और आप हम जो हम यूज़ कर रहे हैं उसमें तक। तो ये जो सारा टर्म्स मनी का है ना, इसे हम क्या कहते हैं, Economy कहते हैं। अब जैसे आप एक इंडस्ट्री ले लो, इंडस्ट्री को बनाने में भी पैसा लगता है और इंडस्ट्री जब बन जाती है तो उसमें जब प्रोडक्शन होता है उसके बाद भी उससे पैसा आता है। तो मतलब कि बनने से पहले भी पैसा लगा है और बाद में भी पैसा लग रहा है प्रोडक्शन के लिए, और उसके बाद रिटर्न में भी पैसा आ रहा है। तो ये जो सर्कुलेशन ऑफ मनी जो हो रहा है ना मार्केट में, उसे हम लोग क्या कहते हैं, Economy कहते हैं। Economy को सिंपल भाषा में अगर हम कहें तो in terms of money, money का लैंग्वेज। तो ये Occupation क्या होता है मैम? Occupation होता है जैसे कोई भी जॉब हो गया, प्रोफेशन हो गया, वर्क हो गया, उसे हम लोग क्या कहते हैं, Occupation कहते हैं। अब Occupation में, Occupation कोई भी जॉब क्यों करता है, कोई भी जॉब क्यों करता है? आज मैं पढ़ा रही हूँ आपको, क्यों पढ़ा रही हूँ? रीजन है कहीं ना कहीं पढ़ाने के पीछे। ये interest is different thing, but कहीं ना कहीं रीजन क्या है पढ़ाने का, इन टर्म्स ऑफ मनी, कि यस मैं पढ़ाऊंगी तो मुझे यूट्यूब से पैसे आएंगे। तो ये क्या है आपका Economy. Economy Occupation से क्या आ रहा है, Economy. और Economy किसके टर्म्स में यूज किया गया है, मनी के किया गया है। तो Occupation कहीं ना कहीं गोल घूम के किसमें आ रहा है, मनी में आ रहा है, और that is Economy में आ रहा है, और Economy भी गोल घूम के किसमें जा रहा है, Occupation में जा रहा है। अगर हमें Economy को ग्रो करना है, अगर हमें पैसे को मार्केट में ग्रो करना है, तो हम करेंगे कैसे? वो हम करेंगे जब हम क्या करेंगे, अपॉर्चुनिटीज लाएँगे Occupation का या फिर जॉब्स का, प्रोफेशंस का। जब कोई काम करेगा तभी तो पैसा आएगा, और जब किसी के पास पैसा आएगा तब तो वो खर्च करेगा, और जब वो खर्च करेगा तो वो खर्च किया हुआ पैसा फिर उसके पास ही जाएगा जहां से सामान बन के आया था, जहां से, जहां से आपका प्रोडक्ट आया था प्रोडक्शन का, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि सर्कुलर एक गोल गोल वे में पैसा काम, पैसा काम गोल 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 घूम रहा है, दोनों साथ में काम करते हैं। ओके, तो आप समझ में आ गया आपका यहाँ पे कि Economy and Occupation क्या होता है। गिव इट अ ट्राई, यहाँ पे एक प्यारा सा ग्रीन कलर का आपका पैराग्राफ है, जरा हम इसे पढ़ते हैं। Read the following graph and answer the question. यहाँ पे बात की गई है gross national income, G N P, G N I, sorry gross national product हो गया पी के बदले। तो यहाँ पे क्या है आपका gross national income G N I from 1960 to the nine two thousand sixteen, मतलब अगर आप देखने जाओ तो 1960 से लेकर के 2016 तक में यहाँ पे आपको ये ग्राफ में क्या बताया गया है, ग्रॉस नेशनल इनकम। अब ये ग्रॉस नेशनल इनकम होता क्या है, ग्रॉस नेशनल इनकम होता क्या है बच्चा लोग, ये भी हमें समझना पड़ेगा। एक्चुअल में अगर हम देखने जाए तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसे हम कहते हैं, मतलब कि हमारी कंट्री में जो भी सामान बन रहा है और वो सामान जब हम मार्केट में सप्लाई करते हैं और उन टर्म्स ऑफ उसके जो पैसा आता है और वही पैसा हमारे गोल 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 सर्कुलर वे में घूम रहा है, तो वो हमारा क्या हो गया, उससे ही जॉब, जॉब भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो रही है, तो वो क्या हो गया, ग्रॉस नेशनल इनकम, मतलब India का ही ग्रॉस नेशनल इनकम हो गया। अगर हम नेशनल इनकम की सिर्फ और सिर्फ अगर हम बात करें तो वो हो गया वर्ल्ड वाइड पे देखा जाता है कि ये 4 से 5 कंट्री है और ये 4 से 5 कंट्री में नेशनल इनकम मतलब ये पूरी कंट्री का इनकम कितना है, Economy में इसकी इनकम कितनी है, ये देखा जाएगा नेशनल इनकम में। और ग्रॉस मतलब हो गया, हम मान लेते हैं टोटल, ग्रॉस मतलब टोटल, तो टोटल जो भी हमारे प्रोडक्ट जो, जो भी जितने भी कंट्री में है हमारी कंट्री में, ठीक है, वो मार्केट में जब सर्कुलेट होती है या फिर जॉब जो सर्कुलेट होते हैं, जॉब्स की वजह से जो प्रोडक्ट बन रही है वो मार्केट जब मार्केट में हमारी मनी जब सर्कुलेट होती है तो उसे हम क्या कहेंगे, ग्रॉस नेशनल इनकम। तो यहाँ पे आप जब देखोगे ग्रॉस टोटल, नेशनल इनकम जब हम देखने जाते हैं टोटल नेशनल इनकम, तो 1960 में अगर हम ये ग्रीन कलर यहाँ पे देख रहे होगे आप, थ्री, थ्री कंट्रीज के बारे में बात की गई है। एक है आपका Brazil, देन इज India और देन इज यूएसए। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे 1960 में Brazil और India मिनिमाइल में था एंड आपका जो, अ, यूएसए है वो उसका ना-, ग्रॉस नेशनल इनकम मतलब टोटल नेशनल इनकम उस कंट्री की थोड़ी सी हाईएस्ट थी इन द वर्ल्ड वाइड में। और वही हम बात करेंगे जब 1980 की, तो वहां पे थोड़ा सा India और Brazil का नेशनल इनकम क्या हुआ, इंक्रीज हुआ और यूएसए का ज्यादा हुआ। 2020 में आप देख रहे होगे कि यहाँ पे Brazil का थोड़ा है ज्यादा इंक्रीज हुआ है, India का उससे थोड़ा कम इंक्रीज हुआ है और आपके ब्र-, यूएसए का ज्यादा इंक्रीज हुआ है। मतलब कि हम यहाँ पे देखते जा रहे हैं कि 2016 तक कि यूएसए का national income, total national income, gross national income कितना ज्यादा हो गया और Brazil और India का अभी भी कम है। Brazil और India का अभी भी कम है इन टर्म्स ऑफ यूएसए। यहाँ पे आप डिफरेंस देख रहे होगे, देख लो ये ग्रीन वाला कितना बार ऊपर गया है और ये India और Brazil का कितना नीचे है। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस जैसे आपको पूछे गए, which country, which country national income was highest in 2016 and was it how much? 2016 में किसका नेशनल इनकम ज्यादा है, टोटल नेशनल इनकम किसका ज्यादा है और कितना? तो ऑफकोर्स ही बात है यहाँ पे सबसे ज्यादा बार आपका यूएसए का है, तो यूएसए का ज्यादा है नेशनल इनकम। कितना ज्यादा है भाई? तो यहाँ पे आप देख रहोगे 1800 समथिंग कुछ इसका यूएस डॉलर्स में हाईएस्ट गया है। अब हम कंपेयर करेंगे अगर India और Brazil का, which country had higher national income in 1980। 1980 में कौन सी कंट्री, Brazil एंड India में कौन सी कंट्री का नेशनल इनकम, नेशनल इनकम मतलब, अ, एक कंट्री का इनकम कि, किसका ज्यादा है। तो अगर हम तो 1980 का बात करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे Brazil और India में तो Brazil का ज्यादा है, Brazil का ज्यादा है। तो सेम उसके बाद भी क्वेश्चन है, तो ये दो क्वेश्चन मैंने, क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको बताया है, 2, 1 एंड 2। 3 का भी जरा सा हम देखते हैं, कंपेयर करना है आपको India and Brazil, which country had higher income 2016। 16 में किसका ज्यादा है India और Brazil में, तो वो है India का, India का ज्यादा है। ये भी आपका 3 भी हम देख लिए। Till the difference between the GNP of Brazil and India 2016, सिक्स, आपको डिफरेंस बताना है India और Brazil का 2016 के जीएनपी में, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, अ, अ, प्रोडक्ट, ठीक है, मतलब gross total national product India, uh, India और Brazil का डिफरेंशिएट करके आपको बताना है, कैलकुलेट करना है आपको national income developed and developing country के बीच में। यूएसए डेवलप हो गया है, Brazil और India डेवलपिंग पे थी 2016 में, तो इनके बीच में डिफरेंस क्या थी वो आपको बताना है। खैर ये आप खुद से भी सॉल्व कर सकते हो, 2 से 3 क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको बता दिया है, बाकी आप खुद भी कर सकते हो। चलो, वैसे एग्जाम में ये ज़्यादा नहीं पूछते हैं तो आप टेंशन मत लेना ये अच्छा ये करना ज़रूरी है, ऐसा कुछ नहीं है। अब लेट्स ट्राई दिस। इसमें यहाँ पे आप देख लो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर है। अब ये डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर क्या है, ये सेक्टर क्या दर्शाता है भाई, ये सेक्टर दर्शाता है क्या, Occupation, रोजगार, रोजगार, काम, रोजगार ये दर्शाता है। तो अ, जैसे हम बात करेंगे Brazil और India की, तो यहाँ पे आप देख लो India में आप देख सकते हो यहाँ पे India और Brazil की बात की गई है, डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर है, जैसे banking, railway, airway, electricity production, iron and steel, health, education, telecommunication. अब यहाँ पे बताया कौन से कौन से सेक्टर, हम लोग को अच्छे से पता है, प्राइवेट या पब्लिक या फिर जॉइंट, प्राइवेट, पब्लिक या फिर जॉइंट, कौन सी कंट्री में क्या है ये हम देखेंगे, मतलब ये हमें यहाँ पे सॉल्व करना है। जैसे Brazil में हम देखते हैं बैंकिंग, तो जैसे आपके आज की डेट में India में भी प्राइवेट बैंक है एंड पब्लिक बैंक है, बैंक है मतलब गवर्नमेंट बैंक है। वैसे आपके Brazil में भी है, प्राइवेट बैंक भी है और गवर्नमेंट बैंक भी है। वैसे रेलवेज की, India में रेलवेज का ज़्यादा, हम्म, किस, रेलवेज किसके अंदर है भाई, पब्लिक के, आ, पब्लिक सेक्टर के अंदर है, मतलब गवर्नमेंट के अंदर है। बट Brazil में प्राइवेट के सेक्टर के अंदर है एंड पब्लिक के अंदर है। एयरवे India में गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर भी है, प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी है। सेम Brazil में प्राइवेट भी है एंड पब्लिक दोनों है, बोथ है। तो वही आपको बस यहाँ पे डिफ्रेंशिएट किया है, बताया गया है कौन से सेक्टर पब्लिक में है, कौन से सेक्टर पब्लिक में नहीं है, मतलब, अ, प्राइवेट में है। ये India और Brazil का आपको यहाँ पे बताया गया है। On this information about the ownership of the various sector in both the countries gave in given the table, can you infer, uh, infer about this difference in this economy? मतलब आप इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करके बता सकते हो कि कौन सी प्राइवेट सेक्टर में और कौन सी नहीं है। इसे देखकर हम मान सकते हैं कि अच्छा प्राइवेट सेक्टर में होगा दैट मीन्स ज़्यादा प्रॉफिट, गवर्नमेंट सेक्टर में होगा दैट मीन्स ये काम कर रही है किसके लिए, सोशल वेलफेयर के लिए काम कर रही है।
चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोग को पता है तीन टाइप का Economy होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। मतलब ये तीन टाइप की Economy में काम होती है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ये आपको खुद सॉल्व करना है, कौन सा प्राइमरी है, कौन सा सेकेंडरी है, कौन सा टर्शरी है, ये आपको टेबल खुद आप कर लोगे। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम चलते हैं पहला टॉपिक पे। अभी तक तो हमने Introduction देखा था और कुछ हमने Graphs देखे थे। अब हम बात करते हैं first topic, that is economic activities in Brazil and India. यहाँ पे हम देखने वाले कुछ इकोनॉमिक activities Brazil और India का, किसके थ्रू। अभी तक हमने ग्राफ के थ्रू देखा है एंड कहीं पे हमने जैसे पॉपुलेशन चैप्टर में हमने, अ, लाइक मैप के थ्रू देखा था, ग्राफ के थ्रू भी देखा था, बट इस चैप्टर में हम कहीं ना कहीं Brazil और India का इकोनॉमिक activities पाई चार्ट के थ्रू देखेंगे। पाई चार्ट ये गोल कलर का है, इसमें डिफरेंट, अ, अ, ऐसा आप रेशियो में देखोगे पाई बना हुआ है, ठीक है। तो ये पाई चार्ट के थ्रू हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे, ये देख लो एक बार जरा सा हम ये देखते हैं। आ, देखो तीन टाइप का सेक्टर है, ठीक है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। अब आप जरा सा India की बात करते हैं, अगर contribution to in the sector GDP, अगर हम जीडीपी के बारे में बात करें, gross domestic product, gross domestic product के बारे में अगर हम बात करें तो Brazil में आपके 67% जो रेशियो है वो किसकी तरफ है, टर्शरी सेक्टर की तरफ है। और India में सेम 57% किसकी तरफ है, आपके टर्शरी सेक्टर की तरफ है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। Then अगर हम बात करें, ये 2016 का पाई चार्ट है। Brazil में अगर हम बात करें प्राइमरी सेक्टर की तो वो कितनी है, five point five, five point five, और India में कितनी है, 17%, 17। अगर हम बात करें सेकेंडरी सेक्टर की तो सेकेंडरी में आपके Brazil में कितने, 27.5 और आपके India में कितनी है, 26। तो यहाँ पे आप देख लिए कि कौन से सेक्टर में ज्यादा है, कौन से सेक्टर में कम है इन बोथ दी कंट्रीज। अब हम बात करते हैं percentage wise population engaged in various sector. एक पॉपुलेशन जो है, डिफरेंट डिफरेंट पॉपुलेशन जो है हर एक, अ, स्टेट की, कंट्री, कंट्री के अंदर जो स्टेट्स है उसकी in the different different sector, different different sector में, तो 2016 के रेशियो से माना गया कि 71%, अ, पॉपुलेशन किसकी तरफ है, टर्शरी सेक्टर में है, कहाँ पे, Brazil में। एंड, अ, आपके India में ट्वेंटी, सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ 26.9% आपकी पॉपुलेशन किसकी तरफ है, टर्शरी सेक्टर में है। Then अगर हम बात करें सेकेंडरी सेक्टर की, तो सेकेंडरी आपकी कितनी में है, 19% Brazil में है एंड India में कितनी है? 24.3%। प्राइमरी सेक्टर अगर हम बात करें तो Brazil में 10% है और आपके India में कितना है? 48.8% है। मतलब India में प्राइमरी सेक्टर का रेशियो ज्यादा है पॉपुलेशन के हिसाब से, पॉपुलेशन के परसेंटेज के वाइज से। ठीक है, यहाँ पे आपको यही वाले पाई चार्ट को देख करके आपको आंसर देना है। Which country has higher percentage of population engage in primary sector? तो कौन सी कंट्री पॉपुलेशन वाइज से हायर सेक्टर में है? तो प्राइमरी के प्राइमरी सेक्टर में, ठीक है, प्राइमरी एक्टिविटीज में, तो कौन सी कंट्री? India प्राइमरी सेक्टर में। ये हो गया अपना। In which country the contribution to of the tertiary sector greater in GDP? GDP में कौन सी सेक्टर ज्यादा है टर्शरी सेक्टर में? तो अगर हम देखने जाए तो Brazil में 67 है, India में 57 है। तो आपको क्या करना है, मैप को देख करके आंसर देना है। ये जो पाई चार्ट है इसको देख करके आपको आंसर देना है यहाँ इस क्वेश्चन का, ये आप कर सकते हो। चलो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। अगर हम बात करें आ, फिगर आ, इसका, एक मिनट, अगर हम बात करें 8.1 के फिगर का, मतलब नेशनल इनकम का अगर हम बात करें, ये वाला जो है 8.1, तो यहाँ पे क्या देखने में आ रहा है कि Brazil का, like India has higher national income than Brazil, India का नेशनल इनकम ज्यादा है Brazil के कंपेयर में, कौन से ईयर के हिसाब से? 2016 के ईयर के रिस्पेक्टिव में। Brazil is, Brazil is one of which the world giant. Brazil किसमें फेमस है, वर्ल्ड वाइड में किसमें फेमस है? तो Brazil फेमस है Mining के लिए, Agriculture के लिए एंड मैन्युफैक्चरिंग के लिए and also strong and rapid growing service sector के लिए काफी फेमस है। एंड सेम टाइम India कौन से सेक्टर में डेवलपमेंट में है, India का स्ट्रेंथ है तो वो है Agriculture, ऑल्सो सर्विस सेक्टर भी India आगे है। Sir, agriculture and service sector में India का ग्रोथ आगे है। तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि Brazil वर्ल्ड वाइड में, वर्ल्ड जेंट में कौन से सेक्टर में, लाइक कौन सी कौन सी डिफरेंट डिफरेंट ऑक्यूपेशंस में आगे है एंड India कौन सी कौन सी Occupation में आगे है। तो लाइक जैसे India एंड Brazil की Economy क्या है, मिक्स्ड Economy है। Brazil की भी Economy मिक्स्ड है और India की Economy भी मिक्स्ड है, मतलब यहाँ पे प्राइवेट और पब्लिक दोनों सेक्टर मिलके काम कर रही है। ठीक है, तो बोथ, अ, कंट्री कैसी है, डेवलपिंग के राह पे है, डेवलपिंग के राह पे है। एंड यहाँ पे per capita income, per capita income कम, अ, देखा गया है आपका बहुत लेस है, बहुत लेस है किसके कंपेयर में, यूएसए। क्यों भाई? तो यहाँ पे देख लो यूएसए का नेशनल इनकम फटाफट आगे भागा और India और Brazil का कम है 2016 के हिसाब से। एंड वही सेम बताया गया है कि आपका यूएस के कंपेयर में, यूएस के कंपेयर में India और Brazil का पर कैपिटा इनकम कितना है एज कंपेयर टू यूएसए कम है। ओके, तो यहाँ पे अब हम देखते हैं, एक यहाँ पे आपको ग्राफ दे दिया गया है, ये 2060 एंड, uh, 2016 का है। तो यहाँ पे कंट्री, uh, ईयर लिखा गया है, कंट्रीज का नाम लिखा गया है, Brazil. देखो India और Brazil को साथ में लेके चलने का रीजन क्या है कि कहीं ना कहीं ये दोनों में बहुत ही सिमिलैरिटी है। जैसे आप इकोनॉमिक में ही देख लो तो यहाँ दोनों में मिक्स्ड Economy है, बट सेम एक यूएसए को उठा के लाया है तो यूएसए क्या है, यूएसए डिफरेंशिएट है कहीं ना कहीं, इसलिए यूएसए का यहाँ पे री-, री-, अ, मतलब रीजन दिया गया है, अपने को जो डिफरेंशिएट किया गया है वो यू-, यूएसए के साथ करने दिया है, क्योंकि यूएसए पावरफुल कंट्री है, उस सुप्रीमेंसी कंट्री है। ओके, तो 1960 में आप देखोगे Brazil में 240, अ, 90, अ, India में, यूएसए में 3250। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि यहाँ पे कैसे कैसे पर कैपिटा इनकम है 2019 से लेकर के, अ, 1960 से लेकर के 2016 तक। तो ये ग्राफ आप अच्छे से देख सकते हो, इसमें डिफ-, आपको नंबरिंग से आप पता लगा सकते हो कौन सी कंट्री का ज्यादा पर कैपिटा इनकम था और कौन सी कंट्री का कम पर, कम, अ, पर कैपिटा इनकम था। तो that means कि यूएसए एक डेवलप्ड कंट्री है, एजुकेटेड कम, अ, अ, कंट्री है, एम्प्लॉयड कंट्री है, एंड उस कंपेयर में, अ, आपके Brazil और India क्या थी, डेवलपिंग में थी, मतलब डेवलप हो रही थी, डेवलपिंग के राह पे थी। तो Brazil और ए-, Brazil में आप, Brazil और India टेक्नोलॉजीज एडवांसमेंट में, एजुकेशन में, इंडस्ट्रीज में, ये सब फील्ड में प्रोग्रेस कर रही थी, but at the same time USA progress था, यूएसए प्रोग्रेस्ड था। सो नेशनल इनकम अगर हम देखें तो Brazil और India का कम है एज कंपेयर टू किसके, आपके यूएसए के। India का जो पर कैपिटा इनकम है वो लो है साइज के हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से नेशनल इनकम का, नेशनल इनकम पॉपुलेशन के हिसाब से लो है। मतलब कि कुछ होते हैं जो जैसे Brazil, Brazil में क्या है कि पॉपुलेशन कम है बट उस हिसाब से क्या है वहां पे ग्रोथ ज्यादा है, प्रोग्रेस ज्यादा है। बट अपनी कंट्री में क्या है, पॉपुलेशन जितना है उस कंपेयर में क्या है, प्रोग्रेस नहीं है, डेवलपिंग का रेशियो कम है। ये समझ में आया? दो चीजें होती है। एक होता है कि जैसे आपने देखा होगा, अभी हमने जस्ट देखा था कि Brazil, India Brazil के कंपेयर में क्या है, पर कैपिटा इनकम में ज्यादा है, Brazil कम है। बट अगर हम पॉपुलेशन के हिसाब से देखेंगे तो कम है India. क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन India का ज्यादा है एंड, uh, नेशनल इनकम जो है वो कम है, और इन Brazil का पॉपुलेशन कम है बट उस कंपेयर में आपका क्या है, नेशनल इनकम या फिर आप कह लो पर कैपिटा इनकम जो है वो क्या है, ज्यादा है। ओके, चलो तो यहाँ पे सेम आपको दिया गया है कि यहाँ पे भी आपका एक मैप दे दिया गया है। लुक एट द मैप 8.3, आपको 8.3 का मैप देखना है यहाँ पे, ये मैप को 8.3, और इसको देख करके आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। इस क्वेश्चन का आंसर देना है कि in which part of Brazil is coffee is mainly produce, which, uh, food crops are mainly grown in Brazil, which, uh, can you relate the production of this crop with related climate here, what are the rubber plantation co-, concentrated, complete this table. तो आप आराम से आप क्या कर सकते हो, ये वाले ग्राफ को देख कर, ये वाले जो मैप आपका, इसको देख करके आप आंसर दे सकते हो। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि कौन से कौन से सेक्टर में India और Brazil दोनों मतलब लाइक फेमस है। तो पहले हम Brazil के बारे में देखते हैं कि Brazil में Agriculture मेन Occupation है, ठीक है, एंड यहाँ के लोग, क्योंकि Brazil का जो क्लाइमेट है वो फेवरेबल क्लाइमेट है, दैट मीन्स कि, अ, एजु-, आपके Agriculture के लिए बेस्ट क्लाइमेट है। In Brazil, the agriculture is the main occupation of people living, uh, in the highland and the coastal area, क्योंकि आपके यहाँ पे नॉर्थ अटलांटिक ओशियन है एंड जिसकी वजह से यहाँ पे ग्रेट स्कार्पमेंट भी होती है। तो ओशियन की वजह से, कोस्टल एरियाज की वजह से एंड ऑल्सो हाईलैंड्स की वजह से क्या है आपके यहाँ पे Brazil, अ, का मेन Occupation जो है वो क्या है, पो-, अ, मतलब मेन Occupation जो है वो Agriculture है। यहाँ पे आपके राइस एंड मेज का कल्टीवेशन ज्यादा होता है। आपके, अ, कॉमर्शियल क्रॉप्स जो है Brazil का वो क्या है, coffee, cocoa, rubber, soybean and sugar cane ज्यादा स्केल में क्या होता है, प्रोडक्ट होता है यहाँ पे, मतलब कल्टीवेट किया जाता है यहाँ पे। Brazil में सबसे ज्यादा जो Brazil लार्जेस्ट एक्सपोर्टर किसका है, कल्टीवेट तो किया जाता है बट सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट कौन से गुड्स का होता है, वो है आपके कॉफी एंड सोयाबीन का होता है। The major cities and states, uh, growing coffee are the Minas Gerais and Sao Paulo. ये कुछ con-, uh, state, states है जो फेमस है किसके, कॉफी प्रोडक्शन के लिए। बिसाइड दैट फ्रूट्स, फ्रूट्स में कौन से कौन से प्रोडक्शन होते हैं Brazil में सबसे ज्यादा, banana, pineapple, orange and other, uh, fruits, वो भी बहुत सारे फेमस है।
तो ये कुछ फ्रूट्स है जो Brazil में कल्टीवेशन के लिए काफी फेमस है। तो आप क्या कर सकते हो, जब NOTES बनाओगे आप तो यहाँ पे लिख लेना कि अच्छा कौन प्रोडक्शन के लिए क्या-क्या फेमस है, तो प्रोडक्शन यहाँ पे आप लिख सकते हो ऐसे करके। फिर आप लिख सकते हो फ्रूट्स में क्या-क्या फेमस है, पल्सेस में क्या-क्या फेमस है, ये आप लिख सकते हो ऐसे डिफ्रेंशिएट कर करके, ठीक है। चलो अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट। एंड ऑल्सो Brazil में आपके कैटल, शिप एंड गोट्स काफी फेमस है, ठीक है, क्योंकि वहां पे सावंत ग्रासलैंड है, कहाँ पे, साउथ, साउथ Brazil में। एंड आपके मीट एंड डेयरी प्रोडक्ट भी काफी फेम, लार्ज स्केल पर प्रोडक्ट होते हैं, अ, दूसरी कंट्रीज में भी जाते हैं, प्रोडक्शन होता है दूसरी कंट्रीज में भी जाते हैं, वो मीट एंड डेयरी का भी है। Mining अब देखते हैं Brazil का, तो Mining का यहाँ पे भी मैप, इसी मैप से देख करके आपको क्या करना है, ये क्वेश्चन का आंसर देना है। सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन सी स्टेट में Mining ज्यादा है, कौन सी Mining हो रही है, तो आपको ये मैप को देख करके आंसर देना है। चलो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि Mining का ही, कि Mining में लाइक कौन सी कौन सी Mining का प्रोडक्शन ज्यादा है एंड फेमस है। तो लाइक अपने आयरन ओर हो गया, मैग्नीशियम हो गया, nickel, copper, bauxite, tungsten, diamond etcetera, ये बहुत फेमस है Brazil में। एंड यहाँ का इस, ये वेरियस टाइप ऑफ जो आपका मिनरल्स है ये काफी फेमस है ईस्टर्न पार्ट ऑफ Brazil में, ईस्टर्न पार्ट ऑफ Brazil में। ऑल्सो यहाँ पे lack of knowledge and potential reserve है, क्या चीज के लिए, रिसोर्सेज, डेंस फॉरेस्ट है वहां पे एंड रिसोर्सेज ज्यादा है। तो आप इसको देखकर समझ सकते हो क्या चीज का डिमांड ज्यादा है और क्या चीज का डिमांड कम है, जिसका ज्यादा है आपको यहाँ पे हाईली बता दिया गया है। अब हम बात करते हैं Fishing की, तो आप सेम मैप को देख करके जो आपके प्रीवियस जो मैप थे ये वाला मैप देख करके आप क्या कर सकते हो, Fishing का भी क्वेश्चंस के आंसर आप दे सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं Fishing से रिलेटेड ही, तो लाइक Brazil में जो ईस्ट कोस्ट है वो क्या है, seven thousand four hundred kilometre तक ईस्ट कोस्ट है, जिसकी वजह से Brazil के जो साउथ अटलांटिक ओशियन है काफी फेमस है Fishing के लिए। यहाँ पे आपका, अ, Brazil का warm, warm and the cold current जो फ्लो होके आता है, विंड फ्लो होकर आता है, जिसकी वजह से यहाँ पे Brazil में फिशिंग ग्राउंड बहुत ही फेमस है, फिशिंग ग्राउंड बहुत ही फेमस है साउथ ईस्ट में, साउथ ईस्ट में। ऑल्सो Brazil का फिशिंग ट्रेडिशन है, लाइक अगर आप देखने जाओगे महाराष्ट्र हो गया, बे ऑफ बंगाल साइड, अगर आप कोलकाता देखने जाओगे, उड़ीसा देखने जाओगे, तो आप देखोगे कि यहाँ पे Fishing बहुत ही, अम, मतलब बहुत हाई लेवल पे है। लाइक अगर महाराष्ट्र में ही कोस्टल एरिया में आप देखने जाओगे, अरेबियन सी है क्योंकि वहाँ, तो वहाँ पे फिशिंग एक्सपोर्ट होता है बाहर, एक्सपोर्ट होता है आउट ऑफ कंट्री में।
इसके वजह से हम कह सकते हैं कि fishing has been carried on very small groups, individual farmers using the primitive techniques and equipment. यहाँ पे different different group of people आते हैं, small small group of people, और वो खुद का खुद ही कर लेते हैं फिशिंग, ठीक है, अपना खुद कर लेते हैं, तो उससे उनका ज़्यादा बेनिफिट होता है। Now at the large vessel are being used. कौन सी कौन सी फिश यहाँ पे एकदम फेमस है, like sword ship and, uh, shrimp and, uh, also lobster and sardines are mainly caught. यहाँ पे ये कुछ फिशेस ज़्यादा कॉट होते हैं, मतलब फाउंड होते हैं। तो फिश रिसोर्सेज अमेज़न रिवर में एक्सप्लॉइट हो जाता है, क्योंकि फिश रिवर जो अमेज़न डेंस फॉरेस्ट में जब जाता है, क्योंकि वह सैम स्वैम्पी है कहीं ना कहीं, इसी वजह से वहाँ पे फिश का मतलब फिशिंग नहीं हो पाता है, डेंस होता है, फिश होते ही नहीं वहाँ पे, वहाँ तक जाते जाते फिश खत्म हो जाता है, ठीक है। चलो अब हम लोग बात करते हैं लाइक, अगर हम फिशिंग से ही रिलेटेड अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि Brazil और India Agriculture कंट्रीब्यूशन कितना है जीडीपी के मामले में, तो वो है अराउंड 60% लैंड Agriculture में है Brazil और India का। तो हम ये कह सकते हैं कि अपना जो कंट्री है एंड ऑल्सो जो Brazil का कंट्री है, ये रिच सॉइल है, हायर परसेंटेज है किसके लिए, कल्टीवेट लैंड है यहाँ पे। एंड क्लाइमेट भी वैरायटीज टाइप ऑफ क्लाइमेट है, जैसे अभी आप देखोगे ठंडी आएगी तो ठंडी के टाइम में भी अलग अलग, अ, कल्टीवेशन होता है क्रॉप्स का, गर्मी के टाइम में अलग होता है, बारिश के टाइम में अलग होता है, तो हर सीजन में क्या होता है, कल्टीवेशन होते रहता है। तो India is mainly substance, uh, substances type. India produce rice, wheat, maize, uh, sorghum and, uh, millets. ये कुछ क्रॉप्स है जो India बिल्ड कर, India में कल्टीवेट होती है। एंड प्लांटेशन के मामले में India किसमें फेमस है, tea, Assam tea, then is coffee, rubber, cash crops, sugar cane. Cash crops कौन से, शुगर केन, कॉटन, जूट, ये कुछ प्रोडक्शन ज़्यादा होता है India में। एंड ये एक्सपोर्ट भी होता है आउट ऑफ India, क्योंकि प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है तो आउट ऑफ India भी एक्सपोर्ट होगा। That means कि क्या होता है, मतलब ट्रेड आउट ऑफ कंट्री से हमारा होता है इस सब रिसोर्सेस में, इस सब प्रोडक्ट में। अब हम बात करते हैं Fishing India की। India में भी फिशिंग काफ़ी, अ, फेमस है। Like fishing plays an important role in the economy of India. Fishing काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है India में, क्योंकि कोस्टल एरियाज भी है। India is one of the largest producer of किसका, फिश। फिश के, फिश का सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है, India है। तो बोथ यहाँ पे मराइन भी है, मराइन लैंड भी है and also in and islands भी है हमारी कंट्री में। Then जैसे हम, अ, अंडमान निकोबार हाई आइलैंड हो गया हमारा। Fisheries help in the augmenting food supply, generating आपके एम्प्लॉयमेंट, ऑल्सो न्यूट्रिशन लेवल देने के लिए। तो फिशिंग इतनी सारी चीज़ों में मदद करती है, जैसे आपके फूड सप्लाई के लिए, जनरेट एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है, लोगों को नौकरी भी देती है, ठीक है, काम करते हैं लोग फिशिंग सेक्टर में। देन आपके न्यूट्रिशन लेवल भी लोगों को देती है, ठीक है। लोगों लाइक आप जैसे आ, कोई भी मेडिसिन यूज करते हो तो उसमें कहीं ना कहीं फिश के आईबॉल्स भी यूज किए जाते हैं, तो फिश इन सब सेक्टर्स में भी यूज होता है। तो दैट मीन्स कि फिश का प्रोडक्शन ज़्यादा है तो फिश का फिश के प्रोडक्शन में ज़्यादा है तो यूजेस भी ज़्यादा है। तो अब हम बात करते हैं कौन सी कौन सी कंट्री है हमारे, आ, कौन सी कौन सी स्टेट है हमारी कंट्री में जो फेमस है, लाइक आपके कोस्टल एरियाज केरला, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गोवा, महाराष्ट्र, ये सब काफ़ी फेमस स्टेट है फॉर दी, एंड क्योंकि ये कोस्टल एरियाज है एंड यहाँ पे फिश काफ़ी हाई लेवल पे प्रोड्यूस होती है। तो अपने जो अपना India कोस्टल, अपने India का कोस्टल लाइन कितना है वो है seven thousand five hundred kilometre. Marine fishing यहाँ पे फोर्टी परसेंट है। टोटल एनुअल प्रोडक्शन जो होता है वो कितना होता है, फोर्टी पर, फोर्टी परसेंट का होता है। मतलब आपके फोर्टी परसेंट फिशिंग से ही इनकम होती है, फोर्टी परसेंट फिशिंग से ही होती है। तो यहाँ पे कुछ आइलैंड्स भी है, लाइक कौन से कौन से आइलैंड है, Malabar coast, like the Coromandel coast and also like हमारे अंडमान निकोबार, ये सब कुछ कोस्ट है, आइलैंड्स है जो हम बहुत ही यूजफुल है हमारे लिए in the in the economy purpose. यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। एंड ऑल्सो ईस्टर्न कोस्ट में जो इंपॉर्टेंट फिश है वो कौन सी है, हॉर्स मैकर्स, क्लुप्स, फिर आपके सिल्वर बिल्स, ये कुछ फेमस फिश है India का। चलो अब हम बात करते हैं Mining India की, India की Mining के बारे में। तो India छोटा नागपुर प्लेट्यू Mining के लिए फेमस है, वेयर हाउस है, स्टोर हाउस है। Mining Occupation लाइक कोल का Occupation होता है कहाँ पे, को, कोरबा में, छत्तीसगढ़ में ये आता है। Eastern and also eastern Maharashtra में भी ये फेमस है, यहाँ पे आप देख रहे होगे eastern Maharashtra. Mineral oil found होता है, मिनरल ऑयल सब फाउंड होता है कहाँ पे, डिगबोई आसाम में फेमस है। मुंबई हाई अरेबियन सी में आपका मिनरल ऑयल फेमस है। आप जब India गेट अगर गए होगे, gate of India, India gate तो दिल्ली में, गेट ऑफ India जब आप गए होगे तो जब आपने वहां पे शिप, शिप पे आप जब गए होगे बोट पे, तो आ, काफी अंदर जब आप जाओगे, शिप से अंदर जाओगे ना, तो आप देखोगे काफी वहां पे Mining होता है ऑयल का, ठीक है। तो ऑयल का अरेबियन सी में बहुत होता है। को, कोलोल भी फेमस है। देन इज कोयली आपके गुजरात में फेमस है।
किसके लिए? मिनरल ऑयल के लिए। ऑल्सो आपके रिजर्व मिनरल ऑयल पाया गया है एंड नेचुरल गैस, गैस भी पाया गया। कहाँ पे? आपके गोदावरी जो डिस्कवर है माउथ ऑफ गोदावरी के पास। Stones like marble are found in Rajasthan and Kadapa आपका फाउंड हुआ है आंध्र प्रदेश में। तो ये कुछ फेमस आपके मिनरल्स हो गए, मिनरल ऑयल हो गए एंड आपके आयरन ओर्स हो गए एंड आपके स्टोन्स हो गए जो फेमस रहे India में। एंड ये हाई लेवल पर प्रोड्यूस होता है, बाहर आउट ऑफ कंट्री में भी जाता है। ये हमारी Economy को ग्रो करता है। Industries in Brazil, Brazil की इंडस्ट्री के बारे में जरा देखते हैं तो Brazil में मेजर इंडस्ट्री है वो कौन सी है? आयरन एंड स्टील की इंडस्ट्री है, प्रोडक्शन वहां पे ज्यादा होता है। Automobiles, petroleum, chemical production, cement making, technology based on industry यहाँ पे मोस्ट डायनेमिकली फाइंड फाउंड होता है, मतलब time to time advance technology इन सारी चीजों में आती है, डायनेमिकली चेंज होते रहता है। बट सिमिलर वे में अगर हम बात करें फूड प्रोसेसिंग की तो उसमें कौन से फेमस है? Like sugar industry, cotton, textile, silk and woollen industry, ये फेमस है लाइक क्लोथ के फील्ड में, फूड प्रोसेसिंग में आप कह सकते हो, फूड प्रोसेसिंग में भी एंड क्लोथ में भी। Then हम फाउंड अगर करेंगे लार्जेस्ट इंडस्ट्री जो आपके साउथ Brazil में है, ठीक है, साउथ ईस्ट के Brazil में भी पाया जाता है एंड नॉर्थ ईस्ट में भी पाया जाता है। Brazil के नॉर्थ ईस्ट में ट्रेडिशनली पुअरेस्ट Brazil है, नॉर्थ ईस्ट आपका पुअरेस्ट Brazil है, क्यों? क्योंकि ये ईस्ट हो, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो इस साइड में Brazil का हालत थोड़ा खराब है ग्रेट स्कार्पमेंट की वजह से। एंड यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट आप देखोगे तो बहुत ही पुअर है, नॉर्थ वेस्ट में तो कुछ भी नहीं है। ओके, तो Brazil में न्यू इन्वेस्टमेंट लाइक होते रहते हैं क्योंकि अच्छा uh, मतलब डेवलपिंग कंट्री है, रिसोर्सेज भी है। India की अगर हम इंडस्ट्री के बारे में बात करें तो India में ये कुछ इंडस्ट्रीज है जो काफी फेमस इंडस्ट्री हम बात करते हैं अभी। चलो, तो distribution industries in India is highly uneven. There is uh, so partially account uneven distribution of unnecessary raw material, power resources, partially due to the concentration inter enterprises, financially resources and other necessary condition towns. मतलब छोटे छोटे टाउन्स में भी आजकल इंडस्ट्रीज बन रहे हैं एंड India भी डायनामिक डायनेमिकली चेंज हो रहा है क्योंकि India के पास भी रिसोर्सेस है, रॉ मटेरियल है, तो रॉ मटेरियल तो उसके थ्रू रिसोर्सेस बन रहा है। एक रिसोर्सेस पावर होता है, रिसोर्सेस क्या होता है? पावर होता है कोई भी चीज को बनाने में।
जैसे आप झारखंड ले लो, उड़ीसा ले लो, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटका, तमिलनाडु, ये सब मोस्टली बहुत फेमस है किसके लिए? मेटेलिक मिनरल्स के लिए। मेटेलिक मिनरल्स की इंडस्ट्री यहाँ पे सबसे हाईली पाई जाती है। जैसे हम बात करेंगे नॉर्थ ईस्टर्न पेनिसुलर की, तो यहाँ पे हाई कंसंट्रेशन में आपका मेटलर्जी, आपका इंडस्ट्रीज पाया जाता है, ठीक है। स्टील की इंडस्ट्रीज पाई जाती है, स्टील सेंटर्स, स्टील हब्स हम कहते हैं इस एरियाज को। ऑल्सो कोल फैक्ट्री पाया जाता है। एंड uh, अगर हम बात करें दामोदर वैली की, तो ये पावर है क्या चीज का, आपका चीप पावर, चीप पावर मतलब इलेक्ट्रिसिटी पावर जो मिलती है वो दामोदर वैली से काफी इजीली मिलती है, क्योंकि यहाँ पे थर्मल पावर प्रोजेक्ट जनरेट किया गया है एंड काफी चीप पावर यहाँ से मिलता है। उसके बाद हम बात करें राजस्थान के पास, राजस्थान के पास क्या है, तो copper, lead, zinc. Karnataka is famous for steel and magnesium, aluminium. Tamil Nadu is famous for aluminium and steel industry. तो यहाँ पे आप देखोगे तो हर स्टेट कुछ ना कुछ के लिए फेमस है, हर स्टेट कुछ ना कुछ के लिए फेमस है। एग्रो बेस्ड अगर हम कंट्री बात करें, मतलब Agriculture बेस्ड अगर हम कंट्री की बात करें, तो आपके कॉटन एंड जूट ये भी एक हाई प्रोडक्शन में है, रॉ मटेरियल है क्योंकि ज्यादा तो इसलिए हाई प्रोडक्शन होता है। फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो paper, plywood, matches, resins and lac, ये सब फॉरेस्ट फेमस है इन सारे प्रोडक्शंस के लिए। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑल्सो आपके कोस्टल बेल्ट जैसे केरला, ये हाईली कॉन्सेंट्रेटेड है किसके लिए? कोर, कॉपरा, फिश इनिंग के लिए, फिश कानिंग के लिए। कोयली, दिगबोई, नोमैंती एंड बोंगीबोई, बोंगीगोंग एंड रिफाइंस, ये क्या करती है? पेट्रोलियम यहाँ पे फेमस है। आपके ऑल्सो मथुरा एंड आपके बरौनी में आपका इंटीरियर वे जो है कोस्ट का, जहाँ पे ऑयल प्रोडक्शन होता है वो फेमस है, इस एरिया को कहा जाता है ऑयल प्रोडक्शन एरिया। और अगर हम देखें तो जैसे आपका हो गया गुजरात, राजस्थान, तमिलनाडु, ये सब सॉल्ट के लिए फेमस है। यहाँ पे बल्क ऑफ सॉल्ट यहाँ पे आता है। कंट्री को ये मतलब कंट्री को ही कहा गया है, India को ही कहा जाता है बल्क ऑफ सॉल्ट ये स्टेट्स को। Mechanical engineering, electrical, mechanical engineering and electrical और automobile and fertilizers, numerous consumer industry, ये सब आपके हाईली कॉन्सेंट्रेटेड है India के लिए एंड हेवियर कॉन्सेंट्रेशन है near the big cities. Big cities में ये सारी चीज़ों के लिए मतलब बेसिकली फोकस्ड किया गया है इन सारी चीज़ों के लिए। समझ में आया?
एक बार आप पढ़ोगे आपको खुद समझ में आएगा कौन सी सिटी में क्या फेमस है, कौन सी स्टेट में क्या फेमस है, एंड लास्टली जा करके बिग सिटीज के लिए क्या कॉन्सेंट्रेशन किया गया है, क्या किया गया है, mechanical engineering, electrical, automobiles and, uh, fertilisers, numerous consumer industry, ये सब हाईली कंसंट्रेटेड है, हैवियर अमाउंट में, हैवियर, uh, मतलब कह लो कि India का जो भी एक डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, वो क्या है, बिग सिटीज के लिए, बिग सिटीज के लिए है। जैसे आपका गुड़गांव ऑटोमोबाइल्स के लिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए फेमस है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं ट्रेड की, तो ये ट्रेड से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है यहाँ पे, what is trade, balance of trade, मतलब बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है। बैलेंस ऑफ ट्रेड अगर हम बोले तो दो बिजनेस हो रहा है, अगर सिंपल सा भाषा में जानने जाए, जो कंट्री के बीच में जो बिजनेस हो रहा है उसके बीच में अगर बैलेंस बना के चल रहा है, डेप्थ ज़्यादा नहीं, क्रेडिट ज़्यादा नहीं, डेप्थ ज़्यादा नहीं, तो वो आपका बैलेंस क्रिएट कर रहा है। अगर प्रोडक्शन उतना, अगर आप एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहे हो तो इंपोर्ट भी उतना होनी चाहिए। टाइप्स ऑफ बैलेंस, ट्रेड, ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप सॉल्व कर सकते हो। एंड अब अभी हम देखने वाले हैं, ट्रेड के बारे में। यहाँ पे आपकी, ट्रेड से रिलेटेड, जैसे, अ, Brazil कॉफ़ी के लिए, आयरन ओर के लिए, coca, uh, cotton, sugar, tobacco, oranges, bananas, ये सारी चीज़ों के लिए बहुत, काफ़ी फेमस है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे। वैसे ही आपके ये सब मेजर, मतलब आप कह सकते हो कि Brazil ये प्रोडक्ट, ये जो प्रोड्यूस कर रही है, इनके मतलब ये एक मेजर ट्रेडिंग कर रही है किसके साथ, आपके USA, Canada, Italy and Argentina, Saudi Arabia के साथ कर रही है। मतलब Brazil का अगर ट्रेडमार्क देखें, India, India का अगर ट्रेडमार्क देखें, तो जिस भी कंट्री में जो भी फेमस है वो अपना ट्रेडमार्क कर रही है, बिजनेस कर रही है, एक्सपोर्ट कर रही है, इंपोर्ट भी कर रही है अगर जरूरत है तो। ओके, तो यहाँ पे आपका ग्राफ दिया गया है, कौ-, कहाँ पे एक्सपोर्ट ज्यादा हुआ था, कहाँ पे कम हुआ था India और Brazil का। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की बात की गई कि आप खुद समझ लोगे नंबरिंग के थ्रू, मतलब एक्सपोर्ट कौन सी कंट्री, India का एक्सपोर्ट ज्यादा है या इंपोर्ट ज्यादा है, वो आप नंबर के थ्रू तो समझ सकते हो, 28 बढ़ा है या 27 बढ़ा है। Brazil का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बारे में बात की गई है। फिर हम अगर देखने जाए कि India के, India मेनली कौन क्या एक्सपोर्ट करती है, तो वो है tea, mangoes, coffee, spices and leather, leather goods, iron ore, cotton, silk textile, mainly import petroleum, machines, pearls and precious stones, gold, silver, paper, medicine. ये सब India क्या करती है, एक्सपोर्ट करती है हाई रेट पे, मतलब ज्यादा डिमांड है, एक्सपोर्ट करती है। कौन सी कंट्री के साथ India का ट्रेडिंग अच्छा है, UK, USA, Germany, Japan, China, Russia etcetera, और भी बहुत है।
ओके, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप आंसर्स इसका इजीली दे सकते हो। ब्रिक्स क्या है, यहाँ पे आप देखोगे B I R C S, B I R C S, ये मीनिंग क्या है, मतलब इन ये है क्या एक्चुअल में? India Brazil टाई है इससे, India और Brazil आपके ब्रिक्स से टाई है। तो ये ब्रिक्स का फुल फॉर्म है क्या, क्या किसी को पता है ब्रिक्स का फुल फॉर्म क्या है? है तो कमेंट में बताओ। देखो ब्रिक्स का फुल फॉर्म है B for Brazil, B for Brazil, क्योंकि ये Brazil और India के साथ टाई है तो ऑब्वियस सी बात है India Brazil. R for Russia, I for India, C for China, S for South Africa. तो ब्रिक्स स्टैंड किसके लिए है? Brazil, Russia, India, China, South Africa. What, uh, कब ये एस्टेब्लिश हुई थी? तो ये आपके एस्टेब्लिश हुई थी कब? 2001 में। अगर हम देखने जाए तो ये एस्टेब्लिश कब हुई थी बच्चा पार्टी? 2001 में। 2001 में उस टाइम में प्लानिंग हो रहा था। एक्चुअल में यहाँ पे मैं लिख देती हूँ आपको ये हुआ कब था, एक मिनट, हम्म, एक मिनट रुक जाना, मुझे थोड़ा डिफरेंट कलर लेने दो। सिक्सटीन्थ, एक मिनट, एस्टेब्लिश कब हुई थी? 16 जून 2009। ओके, यहाँ तक आपको समझ में आया? ओके, तो 16 जून 2009। अब इसका ना, मतलब मेन मोटिव क्या था ये बनाने का, ब्रिक्स ऑब्जेक्टिव क्या था? तो ऑब्जेक्टिव तो ऑफकोर्स ही बात है डेवलपमेंट, ये तो था ही, बट डेवलपमेंट किसमें? Economic development, regional development and आपके ट्रेड बैरियर। ट्रेड बैरियर मतलब इन सारी कंट्रीज में अगर जा रहा है goods and goods export and import हो रहा है तो इसके बीच में जो बैरियर है उसे रिमूव कर दिया गया है। And, uh, optimum use of resources, मतलब हर एक कंट्री में जो ये सब कंट्री में जो रिसोर्सेज है इसका ऑप्टिमम यूज होना चाहिए। तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव थे। वैसे ये आपको ज़्यादा जानने की आवश्यकता नहीं है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ठीक है। एग्जाम पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। तो in which country continent do the member lie, कौन सी कॉन्टिनेंट का मेंबर लाई करता है इसमें अब तुम्हें बताना है कि कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट तो तुम लोग को पता है ना कितने कॉन्टिनेंट है, तो कौन सी कॉन्टिनेंट इसमें आती है? Brazil क्या कॉन्टिनेंट है, रशिया कॉन्टिनेंट है, India कॉन्टिनेंट है, चाइना कॉन्टिनेंट है या फिर साउथ अफ्रीका? तो वो आपको आंसर इजीली आप दे सकते हो। ओके।
चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे आपके जो Brazil, आ, India के बारे में अगर हम देखने जाएं तो India company setup the industrial sector, uh, centre all over the Brazil and invested lots of capital. India ने अपना Brazil में एंड Brazil ने India में काफ़ी ये इन्वेस्टमेंट किया है एंड जिसकी वजह से लॉट ऑफ एक्सपेरिम, इन्वेस्टमेंट किया गया है, कैपिटल इन्वेस्ट किया गया है। India ने अपने, आ, कुछ कुछ सेक्टर में काफ़ी इन्वेस्ट किया है, लाइक आपके आईटी सेक्टर, फार्मा में एंड आपके Agriculture में, एनर्जी रिसोर्सेज में, Mining में and, uh, engineering, auto sector, auto sector में, ऑटोमोबाइल सेक्टर में काफ़ी uh, आप कह सकते हो हाई अमाउंट पे कैपिटल को इन्वेस्ट किया गया है, मतलब हाई अमाउंट पे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया गया है इन सारे सेक्टर में। वैसे ही अगर हम, अ, तो Brazil एक फुट, फुट प्रिंट है India का, स्मॉलर, मतलब Brazil और India का कंपेयर है, वो दोनों कहीं ना कहीं मिलते जुलते हैं स्मॉलर अमाउंट में। सो Brazil की जो कंपनीज है वो इन्वेस्ट किस में की है, ऑटोमोबाइल्स में की है, आईटीज में की है, Mining में की है, Agriculture में की है, बायोफ्यूल्स में की है, फुटवेयर्स में की है, इन सारे सेक्टर्स में की है इन दी India. India में भी Brazil की कंपनी इन्वेस्ट की है और India की कंपनी भी Brazil में की है। दोनों क्योंकि मिलते जुलते थे तो एक दूसरे कंप-, एक दूसरे जगह, एक दूसरे कंट्री में एक इन्वेस्टमेंट किए हैं। तो यहाँ पे आपका चैप्टर होता है समाप्त। और ये जो कुछ क्वेश्चंस है like India's per capita income is less than Brazil due to dash, low national income, massive population, big family size या फिर लो फूड ग्रेन पॉपुलेशन। आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में। The economy of Brazil is mainly dev-, uh, dependent on the dash activities here, primary, secondary, tertiary, quaternary. तो ये कुछ आंसर्स है, ये एक्सरसाइज का ही है, आपको क्वेश्चंस का आंसर कहाँ पे देना है, आप कमेंट बॉक्स में देना है। C, the economic of the, uh, economic of India and Brazil are of dash type, undeveloped, developed, developing, highly developed. Answer आपको देना है कमेंट में। एंड बाकी आप मैप का टेंशन मत लो, मैप भी हम करेंगे, ठीक है। मैप से रिलेटेड भी I know बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम आता है, हम वो भी सॉल्व करेंगे। ओके, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, आई रियली होप सो ये वाला चैप्टर, ठीक है, Economy and Occupation, इससे रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। एंड, uh, वन मोर थिंग, यहाँ पे मैं आपको जरा सा Aarambh Batch के बारे में बताती हूँ, वो बच्चे जिनको नहीं पता है या फिर जो अभी न्यू आए हैं इस चैनल पे। देखो बच्चा, अगर आपको डिटेल में पढ़ना है या फिर आपको लगता है कि हाँ अब मैं सेकेंड टर्म में जा रहा हूँ बट अभी तक मेरा टर्म वन अच्छा पेपर नहीं गया है, तो आप ये Aarambh Batch ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे पूरा आपको फुल फ्लेश्ड पढ़ाया जाएगा, ठीक है, एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी कराए जाएंगे, एक्सरसाइज कराया जाएगा एंड, uh, ओरल टेस्ट भी आपको यहाँ पे लिया जाता है।
एंड जिनको भी ये टेस्ट Aarambh Batch ज्वाइन करना है, आप विनर कोड का अगर यूज करोगे तो यहाँ पे आपको फ्लैट 500 का डिस्काउंट मिलेगा। एंड आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है, मतलब कि जित फॉर एग्जांपल अभी हमने हमने geography में जितना भी चैप्टर पढ़ा है 2 3 4 5 6 7 8, ये जो टोटल हमने चैप्टर पढ़ा है, ये चैप्टर का ऑब्जेक्टिव वाइज में आपका टोटल क्या कर दिया गया है, क्वेश्चंस को अपलोड कर दिया गया है टेस्ट सीरीज में। अगर आप Aarambh Batch ज्वाइन करते हो तो आपके टेस्ट सीरीज इसमें इंक्लूडेड है, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा आपको, आप वो सॉल्व कर सकते हो। सब्जेक्टिव में भी आपको क्वेश्चंस यहाँ पे मिलेगा जो आप पेपर के थ्रू सॉल्व करोगे, ठीक है, जैसे आप बोर्ड में सॉल्व करोगे वैसे आप यहाँ पे करोगे सब्जेक्टिव में भी, एंड then answer को अपलोड कर सकते हो। एंड कुछ जैसे आंसर को आप अपलोड करोगे तो कुछ भी कुछ बच्चों का, सिलेक्टेड बच्चों का आंसर चेक भी किया जाएगा। एंड वो बच्चे जिनको सिर्फ और सिर्फ टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है वो टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं टॉपर यूज कोड को यूज करके। उसमें आपको क्या मिलेगा, नाइन्टी नाइन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं। यहाँ पे ऐसे लाइव सेशन जब भी होता है तो यहाँ पे आपको दिखा दिया जाएगा, आ, आपको लाइव क्लासेस में यहाँ पे शो करेंगे कौन से कौन सी क्लासेस होते रहती हैं। तो आपके जैसे अभी इंग्लिश की क्लासेस हो रही है, सोशल स्टडी की हो रही है, साइंस की हो रही है, एंड मैथ्स की भी सून होगी। एंड ऑल्सो आपके यहाँ पे लाइक uh, जो भी बच्चे मैप से, बहुत बच्चों को सोशल स्टडी में मैप से रिलेटेड बहुत बच्चों को प्रॉब्लम होता है, तो यहाँ पे मैप आपको अच्छे से कराया जा रहा है, मैप अच्छे से समझाया जा रहा है कैसे आप चार मार्क्स अपना ना गवाओ मैथ्स में, क्योंकि मैप प्लेन शीट दे दिया जाता है और बच्चे टेंशन में आ जाते हैं एग्जाम हॉल में। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हो Aarambh Batch में फुल फ्लेज्ड पढ़ने के लिए, अगर आप तैयार हो तो ज्वाइन कर लो Aarambh Batch को, ओके। एंड अगर ये चैप्टर जो अभी हमने पढ़ा है Economy and Occupation, अगर ये आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो, वीडियो समझ में आया हो, एंड देखो जब आप पढ़ रहे हो ना, वीडियो सुन रहे हो, तो सिर्फ सुनो, एक बार अच्छे से सुन लो, उसके बाद आप क्या करो, उसका नोट्स आप बना सको, तो आप इजीली बना लोगे नोट्स। एंड खुद का बनाया वो नोट्स सीरियसली मानो बहुत इफेक्टिव होता है, मतलब आपको हमेशा वो याद रहेगा, ठीक है। और हार्ड चैप्टर तो है नहीं, मान लो एक इंडस्ट्री, कौन सी इंडस्ट्री फेमस है Brazil और India में, आपने लिख दिया काफी इजीली। अगर होगा तो मैं भी आपको हैंड नोट्स रिटर्न आपको शेयर कर दूंगी, और Aarambh Batch में जो बच्चे हैं उनको तो नोट्स मिल ही जाएगा, उनको, उनका मतलब उनको मिल जाएगा। बाकी आपको भी आ, दे दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल में, आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लो, Shubham Jha class 10th, and अपने दोस्तों तक शेयर करो वीडियोस को, चैनल को शेयर करोगे तो यहाँ पे काफ़ी कंटेंट कवर कर दिया गया है। और geography का आप सिर्फ हमारा एक चैप्टर बचा हुआ है, ठीक है, एंड वो भी कंप्लीट हो जाएगा तो geography का सिलेबस हमारा कंप्लीट। उसके बाद हम करेंगे History, History भी कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि चार चैप्टर बचा हुआ है, इजीली हो जाएगा। फिर सिविक्स दो चैप्टर बचा हुआ है, वो भी आराम से हो जाएगा। तो आई रियली होप सो कि आपको समझ में आया होगा। तो thank you so much for joining this session and have a nice day. Thank you so much. And one more thing, जिनको भी Aarambh Batch ज्वाइन करना है ज्वाइन कर लो, क्योंकि लिमिटेड सीट है। अगर आपको यहाँ पे जिस दिन प्राइस दिख जाए कि अच्छा ज़्यादा हो चुका है तो समझ जाना कि सीट फुल हो चुका है, वो कुछ बच्चों के लिए, लिमिटेड बच्चों के लिए, ठीक है। तो आप भी वेट मत करो, जल्दी से ज्वाइन कर लो। Thank you so much.